Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. इस वीडियो में हम COMPUTER के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि ssc बैंक और rrb के एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप वीडियो को एंड तक ध्यान से देखें और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। पहला क्वेश्चन है, आजकल सबसे अधिक प्रयोग होने वाली निवेश युक्ति इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो आपको पता है सबसे अधिक प्रयोग में क्या होता है, COMPUTER में माउस सबसे अधिक प्रयोग में आता है। माउस एक प्रकार की क्या है, इनपुट डिवाइस है। माउस एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है। ये क्वेश्चन भी अक्सर पूछा जाता है कि निम्न में से इनपुट डिवाइस कौन सी है, तो तीन आपको आउटपुट डिवाइस दे दी जाएंगी और उसमें माउस डाल दिया जाएगा ऑप्शन में, तो आपको याद रखना है इनपुट डिवाइस है माउस। एमबी का मतलब क्या है, तो एमबी का मतलब होता है मेगाबाइट्स। एमबी का मतलब होता है मेगाबाइट्स, ठीक है। एक मेगाबाइट्स बराबर क्या होता है, एक मेगाबाइट्स बराबर होता है ten to the power six million bytes, यानी कि वन मिलियन बाइट्स होता है, ठीक है। मूल निवेश निर्गम प्रणाली basic input output system computer में विद्यमान रहती है। तो करेक्ट आंसर है इसका यादृच्छिक अभिगम स्मृति में। किसी आंकड़ा संचय में रिकॉर्डों का वृक्षाकार संचय क्या कहलाता है? तो जो वृक्षाकार संचय होता है स्टोरेज में वो होता है श्रेणीबद्ध मॉडल, सीरीज मॉडल बोला जाता है उसको। जो आंकड़ा हम डाटा स्टोरेज करते हैं वृक्षाकार संचय में, वृक्षाकार संचय का मतलब है ट्री स्टोरेज की फॉर्म में, तो ट्री स्टोरेज की फॉर्म में जो हम डाटा स्टोरेज करते हैं उसको हम श्रेणीबद्ध मॉडल कहते हैं। COMPUTER आंकड़ों की त्रुटियां कौन प्रदर्शित करता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। जो COMPUTER के डाटा में जो त्रुटि होती है उनको हम बग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बग बोला जाता है उनको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इनिएक क्या था? जो इनिएक है वो इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER है। एम एस वर्ड प्रयोग किया जाता है, तो एम एस वर्ड प्रयोग किया जाता है पद्यांश डाटा संशोधन हेतु। एम एस वर्ड का प्रयोग हम करते हैं पद्यांश डाटा संशोधन के लिए। एक पेन ड्राइव है, हटाया जाने वाला द्वितीय भंडारण एकक। जो पेन ड्राइव है वो सेकेंडरी भंडारक है, यानी कि सेकेंडरी स्टोरेज है। पेन ड्राइव को हम हटा सकते हैं, COMPUTER में लगा रहने की ज़रूरत नहीं है, उसको हम उसमें डाटा स्टोर करके उसको हम हटा सकते हैं, ठीक है। COMPUTER की भाषा में एक मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? तो एक मेगाबाइट में मैंने आपको बताया थे एक मिलियन, ठीक है, एक मिलियन बाइट होते हैं। यहाँ पर जो डाटा दे रखा है उसका मतलब है एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस, ठीक है। तो इससे निकला हुआ है लगभग लगभग एक मिलियन अपन मान के चलते हैं, ten to the power six. Super computer के लिए शब्द लंबाई का परास रेंज क्या होती है? तो सुपर COMPUTER के लिए होती है चौंसठ बिट तक, चौंसठ बिट तक लंबाई की परास होती है, रेंज होती है। बाइनरी कोड में संख्या सात को क्या लिखा जाता है? तो बाइनरी कोड में संख्या सात को एक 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 लिखा जाता है।
भारत में सुपर COMPUTER परम का निर्माण कहाँ पर हुआ था? तो परम का निर्माण हुआ था पुणे में। जो सुपर COMPUTER है परम, उसका निर्माण हुआ था पुणे में। COMPUTER वायरस केवल एक प्रकार के सॉफ्टवेयर हैं जो मुख्यतः नष्ट किसको करते हैं? प्रोग्रामों को नष्ट कर देते हैं, ठीक है। जो COMPUTER वायरस होता है वो मदरबोर्ड को क्रैश नहीं करता है, प्रोग्रामों को नष्ट कर देता है। COMPUTER में विंडो एक प्रकार का है, तो COMPUTER में विंडो एक प्रकार का सॉफ्टवेयर का प्रकार है। उस यंत्र का नाम बताइए जो COMPUTER को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है। तो COMPUTER को टेलीफोन लाइन से जोड़ने का काम करता है मोडेम। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, आ सकता है। COMPUTER को टेलीफोन से जोड़ने का काम करता है मोडेम। COMPUTER सिस्टम के किस भाग को भौतिक रूप से स्पर्श किया जा सकता है? तो हम हार्डवेयर को स्पर्श कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को हम स्पर्श नहीं कर सकते। हार्डवेयर को हम स्पर्श कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को हम स्पर्श नहीं कर सकते। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का एक प्रकार है। सीडी रोम क्या होती है? सीडी रोम एक मैग्नेटिक मेमोरी होती है। एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को क्या कहते हैं? उसको बोला जाता है इंटीग्रेटेड सर्किट। COMPUTER को कौन बताता है कि इसके उपकरणों का प्रयोग कैसे करना होता है? तो COMPUTER में एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो कि बताता है कि उपकरणों का प्रयोग कैसे करना है। सी, बेसिक, कोबोल और जावा ये भाषाओं के उदाहरण हैं, ये हाई लेवल की भाषाएँ हैं। 1024 मेगाबाइट बराबर क्या होता है? एक गीगाबाइट होता है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट का नवीनतम ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? तो माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़ 10 नवीनतम ऑपरेटिंग सिस्टम है। आईबीएम क्या है? आईबीएम एक COMPUTER कंपनी है। गूगल क्या है? गूगल एक सर्च इंजन है। क्वेश्चन कैसे आएगा? निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? ऑप्शन दे दिए जाएँगे तो आपको पता लगाना है कौन सा सर्च इंजन नहीं है। तो यहाँ पर गूगल एक सर्च इंजन है। एक COMPUTER प्रोग्रामर आंकड़ों को COMPUTER में डालता है, ठीक है। प्रथम पीढ़ी के COMPUTER में क्या प्रयोग करते थे? तो प्रथम पीढ़ी के COMPUTER में हम वैक्यूम ट्यूब प्रयोग में लेते थे, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में। जो प्रथम पीढ़ी के COMPUTER थे उनमें हम वैक्यूम ट्यूब काम में लेते थे। माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन का संबंध किस उद्योग से है? तो माइक्रोसॉफ्ट का संबंध है COMPUTER सॉफ्टवेयर से। आपको बताना है कमेंट्स करके कि माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना किन किन ने करी थी, ठीक है। दो व्यक्तियों ने की थी। टेक्स्ट में आपकी पोजीशन दर्शाने वाले ब्लिंकिंग पॉइंट को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं कर्सर। जो टेक्स्ट में आपकी पोजीशन दर्शाने वाला ब्लिंकिंग पॉइंट होता है उसको कर्सर बोला जाता है। सीडीएस का आकार कैसा होता है? तो सीडीएस का आकार होता है गोल। वेबसाइट के मेन पेज को क्या कहते हैं? तो वेबसाइट के मेन पेज को बोला जाता है होम पेज। वेबसाइट के मेन पेज को होम पेज बोला जाता है। सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द कौन सा है? तो सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द है प्रोग्राम।
सॉफ्टवेयर के लिए अन्य शब्द है प्रोग्राम। COMPUTER के मुख्य सिस्टम बोर्ड को क्या कहते हैं? तो COMPUTER के मुख्य सिस्टम बोर्ड को बोला जाता है मदरबोर्ड। ठीक है, COMPUTER के मुख्य सिस्टम बोर्ड को मदरबोर्ड कहा जाता है। COMPUTER प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? तो COMPUTER प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, मैंने आपको बता दिया है कि इनपुट और आउटपुट डिवाइसों से संबंधित क्वेश्चन आता है। निम्न में से कौन सी आउटपुट डिवाइस है, कौन सी इनपुट डिवाइस है? माउस इनपुट डिवाइस है और प्रिंटर एक प्रकार की आउटपुट डिवाइस है। COMPUTER में बिल्ट परमानेंट मेमोरी को क्या कहते हैं? तो परमानेंट मेमोरी को कहते हैं रोम। ठीक है, रीड ओनली मेमोरी। COMPUTER को बनाने वाले फिजिकल कंपोनेंट्स को क्या कहते हैं? तो फिजिकल कंपोनेंट्स को हार्डवेयर कहा जाता है, जिन्हें हम स्पर्श कर सकते हैं। कीबोर्ड, स्कैनर, माइक्रोफोन, ये उदाहरण किसके हैं? ये इनपुट डिवाइस के उदाहरण हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखना है। इनपुट डिवाइस कौन कौन सी हैं? कीबोर्ड, स्कैनर और माइक्रोफोन, ये इनपुट डिवाइस हैं। COMPUTER बंद होने पर कॉन्टैक्ट्स नष्ट हो जाते हैं, तो मेमोरी के कॉन्टैक्ट्स नष्ट हो जाते हैं। COMPUTER का मॉनिटर होता है, तो COMPUTER का मॉनिटर आउटपुट डिवाइस होता है। COMPUTER मेमोरी में रहता है डाटा, जो COMPUTER मेमोरी में डाटा रहता है वो एक प्रोग्राम होता है। COMPUTER के डाटा का सीपीयू से परिधि यंत्रों को अंतरण किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है? तो उसका आंसर है COMPUTER पोर्ट्स। एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डाटा भेजने के लिए कौन सी डाटा संचार विधि प्रयुक्त की जाती है? तो उसका नाम है फुल डुप्लेक्स। ठीक है, पहला ग्राफिकल यूजर इंटरफेस किस कंपनी ने बनाया था? जीरोक्स ने पहला ग्राफिकल यूजर इंटरफेस बनाया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। कौन उच्च गति का एक ऐसा नेटवर्क है जो किसी शहर या नगर में स्थानीय नेटवर्क को जोड़ता है? करेक्ट आंसर है उसका लेन। अन्य घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते COMPUTER किस प्रकार के होते हैं? तो वो है माइक्रो COMPUTER. एल्टा विस्टा क्या है? एल्टा विस्टा गूगल की तरह एक सर्च इंजन है। उस युक्ति को क्या कहा जाता है जो COMPUTER आउटपुट को टेलीफोन लाइनों पर प्रेषित करने के लिए रूपांतरित करती है? तो COMPUTER को जो टेलीफोन से जोड़ती है वो होती है मॉडेम। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड किसका उदाहरण है? तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ये प्रोसेसिंग डिवाइस का एग्जाम्पल है। संचार नेटवर्क जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है तो वो है डब्ल्यू ए एन। कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है? तो 1024 किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है।
COMPUTER में एक निबल में कितने बिट होते हैं? तो COMPUTER में एक निबल में चार बिट होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, ठीक है। COMPUTER में एक निबल में चार बिट होते हैं। COMPUTER में अधिकांश प्रोसेसिंग कहाँ होती है? तो COMPUTER में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में प्रोसेसिंग होती है। इनमें से एक इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो प्रिंटर एक इनपुट डिवाइस है। प्रिंटर एक इनपुट डिवाइस है। प्रोलॉग जो भाषा है वो विकसित हुई थी 1972 में, प्रोलॉग भाषा विकसित हुई थी। ब्लॉग शब्द दो शब्दों का संयोजन है, तो वो है वेब और ब्लॉग का। तो वेब ब्लॉग इसका संयोजन है। COMPUTER कंट्रोल करने संबंधी इंस्ट्रक्शंस या प्रोग्रामों को क्या कहते हैं? तो उसको सॉफ्टवेयर कहा जाता है। COMPUTER का वह भाग जिसे कोई छू नहीं सकता, इसका आंसर भी सॉफ्टवेयर है। कौन सा हार्डवेयर का एग्जाम्पल नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, ना कि हार्डवेयर का। इंटरनेट पर सर्वर से सूचना प्राप्त करने के COMPUTER के प्रोसेस का अर्थ कौन सा है? तो इंटरनेट पर जो हम सूचना प्राप्त करते हैं सर्वर से, उसका मतलब है डाउनलोडिंग करना। भारत का पहला COMPUTER कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में भारत का पहला COMPUTER स्थापित किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। ट्रैक बॉल एक उदाहरण है, तो ट्रैक बॉल पॉइंटिंग डिवाइस का एक एग्जाम्पल है। पहले से ऑन COMPUTER को रीस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? तो उसको बोला जाता है बार्म बूटिंग। जो पहले से ऑन COMPUTER है उसको रीस्टार्ट करने को बार्म बूटिंग बोला जाता है। मॉड्यूलर डीमॉड्यूलेटर का सामान्य नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। तो मॉड्यूलर डीमॉड्यूलेटर, इसका सामान्य नाम है मोडम, जो COMPUTER को टेलीफोन से जोड़ता है। COMPUTER साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो COMPUTER साक्षरता दिवस मनाया जाता है दो दिसंबर को। दो दिसंबर को COMPUTER साक्षरता दिवस मनाया जाता है। अगर आपको क्वेश्चंस हेल्पफुल लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।